Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys welcome back and uh, exam जैसे जैसे पास आता रहेगा मैं आपके साथ कुछ ना कुछ अपने लेक्चर्स के थ्रू डिस्कस करता रहूंगा apart from the content. And आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपके साथ अब uh, दो मिनट लेकर के डिस्कस करूंगा बस। जब एग्जाम पास आ गया है ना अब, तो अपनी पढ़ाई के साथ साथ ये भी ध्यान रखना कि अगले दो महीने तुम लोगों को बीमार नहीं होना है बिल्कुल भी, तुम्हारी हेल्थ नहीं खराब होनी चाहिए, ठीक है। बुखार हो गया, गला खराब हो गया, जुकाम हो गया, खांसी हो गया, बॉडी पेन हो गया, उससे क्या होगा ना, तुम्हारे दो तीन दिन खराब हो जाएंगे और एक बार तुम्हारे दो तीन दिन खराब हो गए, तुम्हारा जो सारा फ्लो है वो ब्रेक हो जाएगा, कॉन्फिडेंस के अंदर काफी हिंड्रेंस आता है उससे। तो हेल्थ के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस रखना है, घर का खाना खाना है, साफ खाना खाना है, बाहर का स्ट्रीट फूड नहीं खाना है। अगर कहीं हॉस्टल वगैरह में रहते हो या कहीं पीजी रहते हो तब भी कोशिश ये करनी है कि अ, अच्छा खाना खाना है, जो अनहेल्दी खाना है उसको बहुत ज़्यादा अवॉइड करना है। अकेले भी रहते हो तब भी हेल्दी खाना खाने की कोशिश करनी है। So guys lecture number twenty discuss करेंगे, MCQs Indian Freedom Struggle के अ, पांच एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे, very important MCQs. And MCQ शुरू करने से पहले Mock Test का लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, ये Mock Test सब लोगों ने देना है, ठीक है। अ, अभी पहला Mock Test डला हुआ है, दूसरा Mock Test within a few days आपका आ जाएगा with some offer as well, but अभी पहले पहला Mock Test दे लो जिन्होंने नहीं दिया। क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। पहला क्वेश्चन 1999 में सिविल सर्विसेज में पूछा गया था। कुछ किताबें गिवन है बुक्स के ऊपर। अगर आप 2017 का पेपर देखते हो एओईओ का, तो उसमें भी बुक्स के ऊपर तो क्वेश्चन उसने पूछे हुए हैं, तो हिस्ट्री में बुक्स के ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको दो लिस्ट गिवन है, मैच करना है। Match the following as such शायद क्वेश्चन uh, ना आए EPFO के अंदर, बट बट इस टाइप के जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लेंगे ना तो अपने को एक आइडिया लग जाता है कौन सी किताब किसने लिखी थी, अगर वो डायरेक्टली पूछ ले। तो यहाँ पर आपको एक साइड पर बुक्स गिवन है, एक साइड पे ऑथर्स गिवन है, तो आपको मैच करना है। तो देखो first Indian war of independence काफी फेमस बुक है और ये कहीं ना कहीं इसका जिक्र न्यूज वगैरह में आता रहता है। तो इसका जो आंसर है दैट इज ऑप्शन फोर, ये सावरकर जी ने लिखी थी, विनायक दामोदर सावरकर। ओके, तो ए का हो गया फोर, ए का अगर फोर है तो देखो ऐसे वाले ऑप्शंस में एलिमिनेशन भी करना अगर आ जाए तो match the following type question. तो ए का फोर है तो मतलब कि बी आंसर नहीं हो सकता, डी आंसर नहीं हो सकता। आनंद मठ भी काफी एक फेमस नॉवल है और एनसीईआरटी के अंदर आपको इसका रेफरेंस बहुत इजीली मिलता है। And this was written by Bankim Chandra Chatterjee. तो यहाँ पर आपका बी का थ्री हो जाएगा। अगर बी का थ्री हो गया तो उसके बाद आप देखो ए और बी में दोनों में ही बी का थ्री है, यानी कि एलिमिनेशन नहीं हो सकता।
अब लाइफ डिवाइन और साधना ये दो बचे हैं। लाइफ डिवाइन जो किताब है ये किताब है श्री औरबिंदो की, सी का टू होगा। तो अगर सी का टू होगा तो मतलब कि C option eliminate, answer A होना चाहिए, ठीक है। तो first Indian war of independence किसकी किसने लिखी है? सावरकर ने। आनंद मठ, बंकिम, लाइफ डिवाइन आपके Aurobindo, and Sadhana is of Rathore. ये आपकी किताबें हैं जो आपने याद रखनी है। Okay, so answer is A. अब देखो ट्वेंटियथ सेंचुरी की जब बिगनिंग हुई तो 1857 को ना जो रिवोल्ट हुआ, अंग्रेजों ने तो बोला कि यार ये तो एक बस सिपाही म्यूटिनी थी, जो ब्रिटिश या ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाही थे ना, उन्होंने विद्रोह कर दिया था, उनकी नाराजगी थी, उन्होंने विद्रोह कर दिया था। इसमें कोई ऐसा नहीं था कि ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था या ये हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई थी, ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन ट्वेंटियथ सेंचुरी के बिगिनिंग में या नाइनटीन सेंचुरी के एंड में बहुत से जो इंडियंस थे उनको ऐसा फील हुआ कि नहीं, this is just you know plan of the Britishers कि कैसे रिवोल्ट की जो घटना है उसको सिर्फ एक म्यूटिनी बता करके उसको हल्का कर दिया जाए। और इसी वजह से काफी सारे लोगों ने इसके ऊपर किताबें लिखी और V D Savarkar was one of the first person जिन्होंने बोला कि नहीं है भैया, ये सिर्फ एक सिपाही म्यूटिनी नहीं था, ये एक प्लान्ड वॉर था, पूरे प्लानिंग के साथ वॉर लड़ा गया था आजादी के लिए। ओके, और इन्होंने किताब लिखी थी the Indian war of independence. Okay, so इसको पहला रिवोल्ट या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोलने वाले सावरकर एक व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी किताब में ये लिखा। उसके बाद आनंदमठ बंकिम जी की किताब है, नॉवल है, और बेसिकली ये जो किताब है ये बेस्ड है एक सीक्रेट हिंदू मिलिशिया के ऊपर जो मुस्लिम्स को फाइट करती है ताकि एक हिंदू किंगडम एस्टैब्लिश किया जा सके। इसको नॉवल को बहुत ज्यादा यूज किया गया था, फ्रीडम फाइटर्स ने काफी इंस्पिरेशन इससे लिया था। Basically this was not about Hindu Muslim का वो वाला इंस्पिरेशन नहीं लिया था कि कैसे अगर आपको कोई सप्रेस कर रहा है, ठीक है, तो उस सप्रेशन से you can fight. Okay, then Aurobindo की बहुत सारी किताबें हैं और श्री औरबिंदो की जो आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए, एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्टली मेंशन है, जैसे कि the life divine, the synthesis of yoga, the human cycle, the ideal of human unity and the epic Savitri. Okay, तो ये कुछ पांच किताबें हैं जो औरबिंदो की थोड़ी सी दिमाग में रखिएगा, जो वो पेपर के अंदर पूछ सकता है। Life divine, synthesis of yoga, human cycle, ideal of human unity and Savitri.
Next question chronology based question है, आपको कुछ रिबेलियंस और रिवोल्ट्स यहाँ पर गिवन है, आपको क्रोनोलॉजी में, जब क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में मतलब कि जो पहले हुआ वो सबसे पहले आएगा और ऑर्डर के अंदर बेसिकली आपने चलना है। So Indigo, Santhal, Deccan riot, mutiny of the sepoys. Okay, mutiny of the sepoys सबसे इसके अंदर सिंपल एक है क्योंकि ये सबको पता है। म्यूटिनी ऑफ द सिपोइज लिखा हुआ है, देखो यहाँ पर रिवोल्ट ऑफ 1857 लिख देता तो वो तो बहुत ईजी हो जाता। तो देखो सबसे पहले तो हुआ संतल रिबेलियन, ठीक है, संतल रिबेलियन सबसे पहले हुआ था 1856 के अराउंड। तो आपका टू सबसे नंबर वन पे आना चाहिए, तो अगर टू नंबर वन पे आएगा तो सी में टू सबसे पहले है और डी में टू सबसे पहले है, यानी कि ए और बी तो ऑप्शन कैंसिल हो गए। और टू के बाद 1857 में रिवोल्ट ऑफ 1857 हो गया, तो टू और फोर, सी और डी में दोनों में टू और फोर है, तो एलिमिनेशन नहीं कर सकते इसके अंदर। उसके बाद आपका जो हुआ वो हुआ था बेटा इंडिगो रिवोल्ट 1860s के अंदर, तो 1860 में ये हुआ, तो आपका आंसर यहाँ पर होगा two four one three, that is option number D. तो इन रिवोल्ट्स के बारे में थोड़ा थोड़ा देखेंगे। रिवोल्ट ऑफ 1857 को तो नहीं करेंगे, वो ऑल टुगेदर एक बहुत लंबा टॉपिक है जिसको हम किसी एक लेक्चर के अंदर पूरा देखेंगे। लेकिन संतल इंडिगो रिवोल्ट और डेक्कन राइट के बारे में थोड़ा थोड़ा यहाँ पर समझ लेते हैं। तो संतल रिबेलियन बेसिकली 1855 से 56 में हुआ। देखो हुआ क्या, संतल्स एक ग्रुप ऑफ पीपल था, एक ट्राइब था जि, जिनका कंटिन्यूअसली ऑपरेशन हो रहा था, कंटिन्यूअसली दबाया जा रहा था। एग्रीकल्चर, खेती बाड़ी करने वाले लोग थे। राजमहल हिल बिहार में बेसिकली रहते थे, ठीक है, यहाँ पर आकर के ये सेटल हो गए थे। एंड ये जो रिबेलियन था ये सारे का सारा जो शुरू हुआ था जमींदार के अगेंस्ट शुरू हुआ था, ठीक है। जमींदार, मनी लेंडर्स, इनके पास पुलिस का भी सपोर्ट होता था, और ये सारे मिलकर के ना, तीनों मिलकर के पूरे का पूरा ऑप्रेस करते थे संतल्स को, उनकी जमीनें उनसे छीन लेते थे, उनका टैक्सेस उनसे काफी हाई लेते थे। एंड ये जो एक जमींदार और मनी लेंडर्स के खिलाफ फिर एक रिबेलियन शुरू हुआ, ये धीरे धीरे एक एंटी ब्रिटिश मूवमेंट में कन्वर्ट हो गया। जब ये सिद्धू और कान्हू की लीडरशिप के अंदर आया, ये दो भाई थे, एंड इनकी लीडरशिप के अंदर संतल्स ने ये कहा कि भैया और पूरा देश आजाद होना हो, देखो इन लोगों के लिए वो जो एरिया था ना, जो संतल्स वाला जो रीजन था, राजमहल हिल्स वाला, वो हिंदुस्तान था, समझ रहे हो। तो इन्होंने कहा बाकी हिंदुस्तान तो आजाद हो ना हो, ये तो अब आजाद है। तो इन्होंने बोला कि ये जो भागलपुर और राजमहल के बीच का जितना एरिया है ना, जो संतल्स का एरिया था, ये तो भैया अब यहाँ पर तो कंपनी रूल खत्म हो गया, यहाँ पर अब हम कंपनी को नहीं राज करने देंगे। अल्टीमेटली इनके रिबेलियन को सप्रेस कर दिया गया था 1856 में। सिद्धू और कान्हू को सजाए मौत, फांसी की सजा हुई थी, एंड अल्टीमेटली इस रिबेलियन को सप्रेस कर दिया गया।
इंडिगो रिवोल्ट के बारे में पहले भी शायद हमने कवर किया है 1859 से 60। इसके अंदर बेसिकली था क्या, बंगाल के अंदर जो बड़े-बड़े प्लांटर्स थे वो सारे ज्यादातर यूरोपियंस थे, ठीक है। अब ये लोकल पेजेंट्स को एक्सप्लॉइट करते थे, इनको फोर्स करते थे इंडिगो ग्रो करने के लिए, ठीक है। ये क्या करते थे बेसिकली, पहले तो, अ, फार्मर्स को लोन दे देते थे और उस लोन पे काफी हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करते थे, और क्योंकि वो उस लोन को चुका नहीं पाता था तो उसको फोर्स करते थे कि भाई तू, अ, जो है इंडिगो ग्रो कर, और इंडिगो ग्रो करने के लिए उसको और लोन लेना पड़ता था। तो इस तरीके से ना वो लोन के सर्कल में घूम जाता था। ऊपर से कॉन्ट्रैक्ट जो होता था वो फ्रॉडलेंट होता था, ओके। तो अल्टीमेटली काफी सप्रेशन होता था। एंड फाइनली 1859 में पेजेंट्स ने डिसाइड किया कि भैया बहुत हुआ, एंड दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास जो नडिया डिस्ट्रिक्ट के थे बंगाल में, उन्होंने इस रिवोल्ट को हेड किया। जितनी इंफॉर्मेशन है ना इस सिर्फ, अच्छा जो मैं वीडियोस आपके लिए बना रहा हूँ इसमें सिर्फ ये नहीं है कि एमसीक्यू देखा आंसर देखा काम खत्म, फिर तो कोई फायदा नहीं है। एमसीक्यू तो इंटरनेट पे पड़े हैं भैया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिखो, 50 लिंक आ जाएंगे जहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर लोगे। मेन ये डिटेल है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपसे कोई पूछ ले कि भाई संतल रिवोल्ट को कौन लीड कर रहा था या इंडिगो रिवोल्ट को कौन लीड कर रहा था, तो इस टाइप की इंफॉर्मेशन यहां पर आपको मिल रही है जो आपने करनी है, ओके। सो अल्टीमेटली इन्होंने डिसाइड किया कि भैया हम इंडिगो ग्रो नहीं करेंगे, और ये जो फिजिकल प्रेशर या फिजिकल प्रेशर लठियार रखते थे ये प्लांटर्स, लठियार वो होते थे, लाठी रखते थे अपने पास, किसी ने अगर बात ना मानी तो डंडों से पीट पीट के बुरा हाल कर देते थे, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि भैया अब हम किसी से नहीं डरने वाले, ना तो हम प्लांटर से डरने वाले, ना उनके लठियालों से डरने वाले, ना पुलिस से डरने वाले और ना कोर्ट से डरने वाले। कॉन्ट्रैक्ट गया भाड़ में, ठीक है, अब हम इंडिगो नहीं ग्रो करेंगे। So this was all about indigo revolt. Deccan riots भी देखो, जितने ये भी एक, अ, पेजेंट रिवोल्ट आप इसको बोल सकते हो, वेस्टर्न इंडिया के अंदर हुआ। अब हैवी टैक्सेशन चल रहा था रियोतवारी के सिस्टम, सिस्टम के अंदर, बट एक पीरियड ऐसा था जब ये हैवी टैक्सेशन भी फार्मर्स को बहुत ज्यादा हर्ट नहीं कर रही थी। जब अमेरिकन सिविल वॉर चल रहा था, अमेरिकन सिविल वॉर चल रहा था, उसकी वजह से जो सारा यूरोप का कॉटन था ना वो इंडिया से जाने लग गया, क्योंकि अमेरिका में तो सिविल वॉर चल रहा था। लेकिन हुआ क्या, within some time the American civil war ended, ठीक है, 1864 में अमेरिकन सिविल वॉर एंड हो गया और कॉटन के जो प्राइसेस थे वो क्रैश हो गए, ठीक है, क्योंकि अब अमेरिका से भी कॉटन आने लगा, पहले सिर्फ इंडिया से जा रहा था, अब अमेरिका से भी आने लगा, तो कॉम्पिटिटर आ गया मार्केट के अंदर, तो डेफिनेटली प्राइसेस के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। और साथ ही साथ सरकार ने लैंड रेवेन्यू भी रेज कर दिया, ठीक है, लैंड रेवेन्यू भी बढ़ा दिया।
और कुछ फेमाइंस भी हो गए। उसके अलावा जो एक बहुत लॉन्ग टर्म से लोगों के अंदर बिल्डअप हो रहा था वो ये था, वो एक जाल में फंस चुके थे। किसके? मनी लेंडर के, क्योंकि मनी लेंडर से वो पैसा लेते थे और वो उनको पूरा एक्सप्लॉइट कर रहे थे। और ज्यादातर जो मनी लेंडर थे वो उस रीजन के भी नहीं थे, ज्यादातर मारवाड़ी और गुजराती थे, तो उनको ऐसा लगता था यार ये बाहर के लोग आकर के हमको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली 1874 के अंदर क्या हुआ, टेंशन इतना ज्यादा बढ़ गया किसानों के बीच में और मनी लेंडर्स के बीच में कि किसानों ने कहा कि भैया इनको सोशल बॉयकॉट करो। सोशल बॉयकॉट मूवमेंट इन्होंने शुरू कर दिया। आउटसाइडर जो मनी लेंडर्स थे, ये मारवाड़ी और गुजराती, इनके अगेंस्ट इन्होंने कहा हम सोशल बॉयकॉट करेंगे। सोशल बॉयकॉट क्या कि भैया इन जितने भी ये मारवाड़ी गुजरातियों ने जितनी भी दुकानें खुली हुई हैं, इनकी दुकानों से हम कुछ नहीं लेंगे, इनकी जितनी जमीनें हैं कोई किसान इनकी जमीन पे जाके कल्टीवेशन नहीं करेगा, कोई बार्बर बाल काटने वाला, कोई वॉशरमैन, कोई शू मेकर जूते बनाने वाला इनका काम नहीं करेगा। तो एक तरीके से कंप्लीटली सोशल बॉयकॉट इसका इनका हम कर देंगे। सोशल बॉयकॉट धीरे धीरे फैला, पूना, अहमदनगर, शोलापुर, सतारा, महाराष्ट्र के जो रीजन्स हैं, डेक्कन के जो रीजन्स हैं, वहां पर माना फैला। धीरे धीरे ये सोशल बॉयकॉट जो है एक तरह के दंगों में बदल गया। लोगों ने ये मनी लेंडर के घरों के ऊपर, दुकानों के ऊपर हमला करना शुरू कर दिया। ये क्या करते थे, अब इन्होंने सबसे लोन लिया होता था, मनी लेंडर से पैसा लिया होता था, और मनी लेंडर ने कहीं ना कहीं कोई कागज पे साइन सुइन कराए होते थे, अंगूठा लगवाया हुआ होता था, उनकी प्रॉपर्टी को कब्जे में किया होता था। तो ये क्या करते थे, उसके घर में घुस जाते थे या उसकी दुकान में घुस जाते थे, ठीक है, घर वर को जला देते थे। जो इन्होंने कागज वगैरह साइन किए होते थे, कॉन्ट्रैक्ट वगैरह होते थे, उनको ले आते थे और उनको फिर पब्लिकली ला करके बर्न कर देते थे। विद इन टाइम सरकार इसको दबाने में, इस मूवमेंट को रिप्रेस करने में कामयाब हुई, लेकिन एक डेक्कन एग्रीकल्चरलिस्ट रिलीफ एक्ट भी बिठाया गया 1879 के अंदर। बेसिकली ये इसीलिए था ताकि देखो अब रिप्रेस सप्रेस तो कर दिया, लेकिन जो लोग दुखी हैं उनको थोड़ा सा सरकार कहती है कि यार इनको भी थोड़ा सा खुश कर दो, नहीं तो ये दो दिन बाद फिर खड़े हो जाएंगे, इसीलिए ये एक्ट बनाया गया। और इसके अंदर नेशनल जो इंटेलिजेंसिया थी, जो एजुकेटेड क्लास थी महाराष्ट्र की, उसने इस डेक्कन राइट्स को काफी ज्यादा जो बैक एंड से सपोर्ट था वो प्रोवाइड किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन ये वॉर्स के ऊपर क्वेश्चन है। जब ब्रिटिशर्स इंडिया में बहुत सारी लड़ाइयां उन्होंने लड़ी, तो आपको क्रोनोलॉजी एक तरफ लिस्ट गिवन है जिसमें ईयर है, एक तरफ इवेंट है, तो बेसिकली कौन सी लड़ाई कब लड़ी गई ये सवाल है। तो यहां पर आप देखोगे जो आंसर होगा that will be option C. Option C क्या कहता है, 1775 के अंदर जो है आपका लड़ा गया first Anglo Maratha war, okay. उसके बाद सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ आपका 1780 में, ओके। उसके बाद 1824 में हुआ आपका फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर।
एंड फाइनली आपका फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर हुआ 1838 में। तो ये आपका करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। हर वॉर के साथ ना कोई ना कोई ट्रीटी भी होती थी, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये सारे जितने वॉर लड़े गए हैं ब्रिटिशर्स के आने के बाद और जो ट्रीटीज वगैरह साइन हुई है वो अच्छे से लिस्ट कर लेना पूरी, मैं आपको कराऊँगा वो list, do not worry. First Anglo Burmese war अगले लेक्चर के अंदर हम ये लिस्ट करेंगे, ठीक है। अगला लेक्चर मैं इसी के ऊपर बनाऊँगा जिसके अंदर हम ये जितने सारे वॉर्स हुए हैं ना, कौन जीता कौन हारा, कौन सी ट्रीटी साइन की गई, वो वाला पार्ट करेंगे, ठीक है, डन है। तो फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर में बर्मा को डिफीट किया गया, ट्रीटी ऑफ येंडोबो साइन हुई 1826 में। First Anglo Afghan war, Afghan को हराया गया 1838 में। फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर, इसमें ब्रिटिशर्स हारे थे, treaty of Salbai. Second Anglo Mysore war, Hyder Ali की डेथ हुई इस वॉर में एंड टीपू सुल्तान उनकी जगह राजा बने, ट्रीटी ऑफ मैंगलोर साइन की गई। Fourth question, the last major extension of British Indian territory took place during the time of. Last major extension Britishers के अंदर उनकी इंडियन टेरिटरी में एक्सपेंशन कौन से गवर्नर जनरल के समय पे लास्ट हुआ, ठीक है। देखो 1857 में रिवोल्ट हो गया, 1857 के रिवोल्ट के बाद क्राउन ने कंपनी का रूल खत्म कर दिया और बोला कि अब इंडिया जो है क्राउन के अंडर है, और क्राउन ने यह भी बोला कि अब हम किसी भी राजे रजवाड़े का जमीन नहीं लेंगे, बेसिकली हम टेरिटरी एक्सपेंशन नहीं करेंगे इंडिया में, ये उन्होंने बोल दिया। तो उससे पहले जो लास्ट एक्सपेंशन हुआ था वो हुआ था बेटा डलहौजी के समय पे, ऑप्शन बी, ठीक है, क्योंकि डलहौजी के समय पे ही जो मेजर पॉलिसीज थी जैसे कि doctrine of lapse, doctrine of lapse के उन्होंने अंदर क्या बोला कि ऐसे रूलर्स जिनके पास they do not have heirs, okay, जिनके आगे कोई राजा बनने वाला नहीं है, ओके, और उन्होंने बोला कि एडॉप्टेड बच्चे को आप राजा नहीं बना सकते, alright. So doctrine of lapse में उन्होंने बोला कि जिनके पास वारिस नहीं है आगे, वो अब after their death the kingdom will pass to the Britishers, okay. उसमें डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में इन्होंने झांसी, सतारा, जैतपुर, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर इन जैसी जगहों पर कब्जा किया। उसके बाद इन्होंने अवध को एनेक्स किया 1856 के अंदर on the basis of misgovernance. Awadh के एनेक्सेशन को तो कंसीडर किया जाता है और ये डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को one of the reason consider किया जाता है रिवोल्ट ऑफ 1857 का। उसके बाद रिवोल्ट हो गया और रिवोल्ट के बाद क्राउन ने कहा कि अब हम एक्सपेंशन या एक्सटेंशन नहीं करेंगे, ओके। सो यहां पर आपका डलहौजी आंसर आएगा। गवर्नर जनरल सारे बहुत अच्छे से करके जाने हैं आपने। Final question, who among the following Indian rulers established embassies in foreign countries on modern lines? Embassy जैसे आज की डेट में होती है ना, हमारे हर देश के अंदर एम्बेसी होती है, तो कौन से ये रूलर थे जिन्होंने फॉरेन कंट्रीज के अंदर इंडिया इंडिया की एम्बेसीज को एस्टैब्लिश किया? So it was option D, Tipu Sultan. Tipu Sultan ने फ्रांस, टर्की और इजिप्ट जैसी कंट्रीज के अंदर आज के डेट में जैसे आपकी एम्बेसीज होती हैं उसी लाइन पे इन्होंने इंडिया की एम्बेसीज को एस्टैब्लिश किया था, ओके।
So these were the five question guys. I hope आप लोगों को मजा आया होगा और कुछ सीखने को मिला होगा इन पांच क्वेश्चंस में। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है दोस्तों, कोई भी डाउट हो टेलीग्राम पे आप लिंक डिस्क्रिप्शन में बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। कमेंट जरूर करके बताएं कैसा लगा और चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then all the best guys.